क्यों डिम्पल सिंग पर आया है पवन सिंग का दिल जी हाँ इन दिनों सोशल मीडिया पर पवन सिंग और डिम्पल सिंग को लेकर कई बाते कहीं जा रही है कहा जा रहा है कि अब अक्षरा सिंग के बाद पवन सिंग को कोई भी एक अच्छी जोडीदार अगर फिल्मी पर दे पर मिली है तो वो कोई और नहीं डिम्पल सिंग है और डिम्पल सिंग उनके दिये लकी चाम रही मिठा मिठा बाते कमरिया ने बड़े ही कम समय में बहुत अच्छे व्यूस हासिल किये है यूटूब पर और साथ ही आपको बता दे इन दोनों की केमेस्ट्री को लोगों ने बहुत पसंद किया है ये दोनों एक साथ दोफों में नजर आएंगे साइको सैया और दूसरा स्व दिमपल सिंग पवन सिंग के साथ रहती थी तो आपको ये बता दे कि डिमपल सिंग का उलड़ेडी बॉइफरेंड है जी हा डिमपल सिंग और रिलेशन्शिप में है भोचपूरी के ही बंदे हैं वो कहा जाता है कि वो एक राइटर है और आपको बता दे कि अपने प्यार को लेकर डिमपल सिंग काफी जादा पज्जेसिव है जी हां ऐसा कहा गया था कि अक्षरा सिंग का भी दिल उनके बॉइफरेंट पर आ चुका था लेकिन अपने प्यार को किस तरह से अपना बनाना है कोई डिमपल सिंग से सीखे डिमपल सिंग भले ही पवन सिंग के साथ काम करती है लेकिन अक्षरा से उनकी अच्छी खासी दुस्मनी है जी हां अक्षरा सिंग को कई बार वो टार्गेट भी कर चुकी है और कह चुकी है कि भोजपूरी में जब हिरोई ने सब कुछ सह लेती है तब अपनी भडास वो बाद में जब रिलेशन बिगड़ते हैं तब क्यों नहीं करती है कि अपना उस वक्त तक रिलेशन ऐसे ही रखे कि कोई उन पर हावी न हो खैर हम आपको बता दे कि डिमपल सिंग और पवन सिंग के रिलेशन्शिप को लेकर जो लोग ये बाते कर रहे हैं कि क्या ये दोनों एक नया स्टेप लेंगे क्या ओन स्क्रीन के समेस्ट्री से उपर उटके कुछ नया करेंगे तो आपको ये भी हम बता दे कि ऐसा फिलहाल तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि अल्डेडी पवन सिंग भी शादिशुदा है और डिमपल सिंग भी अपने बॉइफ्रेंड के साथ काफी खुश है हम आपको बता दे कि हमारे स् सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल न भूलिए